अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम रिव्यू करेंगे Toyota Aqua model की बात करें तो 2011 model है और इसमें installed engine है 1500 CC का, petrol engine के साथ है ये गाड़ी। डिटेल Review स्टार्ट करेंगे इसके की से। ये इसके रिमोट में दो ऑप्शंस दिए गए हैं, लॉक और अनलॉक का, और ये गाड़ी पुश स्टार्ट है। अगर फ्रंट व्यू की बात करें तो फ्रंट व्यू में आपको लो बीम और हाई बीम दोनों हेडलैम्प्स में मिलेंगे और साथ में प्रोजेक्टर लाइट्स का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पे आपको इंडिकेटर का ऑप्शन प्रोवाइड किया गया है। फ्रंट प्रोफाइल में आपको toyota का ब्रांडिंग देखने को मिलेगा और नीचे इससे ग्रिल यूज़ किए गए हैं प्लास्टिक में, ये आप देख सकते हैं। अगर साइड प्रोफाइल की बात करें तो साइड प्रोफाइल में आपको रिट्रैक्टेबल मिरर मिलेंगे और साथ में इंडिकेटर का ऑप्शन दिया गया है और यहाँ पे आपको hybrid का ब्रांडिंग देखने को मिलेगा। अगर टायर्स की बात करें तो इसमें 15 इंच के टायर्स और साथ में एलॉय रिम इंस्टॉल किए गए हैं। इस गाड़ी में कोई डेंट पेंट कलर अवेलेबल नहीं है और ये गाड़ी आपको मिलेगी Khan motor showroom में। अब चलते हैं इसके रेयर साइड पे और इस गाड़ी का रेयर साइड भी आपको दिखाते हैं। अगर रेयर साइड की बात करें तो रेयर साइड में आपको toyota का ब्रांडिंग, साथ में aqua का ब्रांडिंग और यहाँ पे आपको रिवर्स लाइट, इंडिकेटर और ब्रेक लाइट्स का ऑप्शन दिया गया है। इंडिकेटर काफ़ी प्रीमियम तरीके से डिज़ाइन किए गए हैं इस गाड़ी का। बिल्कुल खामोश गाड़ी है, कोई आवाज़ नहीं है इस गाड़ी में। यहाँ पे hybrid सिनर्जी ड्राइव का लोगो दिया गया है। काफ़ी छोटी गाड़ी है लेकिन फिर भी 1500 CC petrol engine के साथ है ये गाड़ी। अब चलते हैं इसके interior की तरफ और आपको इस गाड़ी का interior दिखाते हैं। अच्छा, ये फ्रंट डोर की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको सेंसर का ऑप्शन भी दिया गया है। ये आप देख सकते हैं गाड़ी लॉक हो गई।
यहाँ पे इस तरह ये गाड़ी अनलॉक हो जाती है। की का ऑप्शन भी दिया गया है और बॉडी कलर का हैंडल दिया गया है। अगर फ्रंट डोर की बात करें तो ग्रे कलर का और ब्लैक कलर का कम्बिनेशन दिया गया है और साथ में पावर विंडोज़ मिलेंगे और यहाँ पे आपको स्टोरेज के लिए भी स्पेस दिया गया है। और यहाँ पे ये स्काई कलर का जो फ्रेम दिया गया है, काफ़ी अच्छा लुक दे रहा है इस गाड़ी की पावर ये विंडोज़ कीज़ को। अगर स्टीयरिंग की बात करें तो विदाउट मल्टीमीडिया सिस्टम जो है स्टीयरिंग मिलेगा आपको। और यहाँ पे toyota का ब्रांडिंग किया गया है और साथ में एयरबैग का ऑप्शन भी दिया गया है और स्टीयरिंग आपको पावर स्टीयरिंग मिलेगा। यहाँ पे आपको एंड्रॉयड पैनल मिलेगा और साथ में एसी ऑन करने का, ऑफ करने का और ऑटो ऑप्शन दिया गया है। मतलब यहाँ से आप एसी को कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा ये गाड़ी आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ मिलेगी और साथ में दो कप होल्डर्स भी इंस्टॉल किए गए हैं। अगर ये इस बॉक्स की बात करें तो स्टोरेज के लिए ये स्पेस भी दिया गया है। यहाँ पे स्विच बोर्ड में आपको ये स्पेस भी दिया गया है और इसके अलावा यहाँ पे भी स्पेस आपको मिलेगा। अगर ओवरऑल interior की बात करें तो इस गाड़ी का interior जो है वो ब्लैक में है और यहाँ पे ग्रे कलर का ये फ्रेम भी दिया गया है स्विच बोर्ड को, जो कि बहुत अच्छा लुक दे रहा है। और इस यहाँ पे स्टीयरिंग में आपको क्रोम का ये फ्रेम भी स्टीयरिंग में मिलेगा। और ये गाड़ी जो है ये आपको फुल स्टार्ट में मिलेगी। ये गाड़ी मैं अब अभी स्टार्ट कर देता हूँ, आप देख सकते हैं। गाड़ी हो गई है स्टार्ट, बिल्कुल खामोश गाड़ी है, कोई आवाज़ नहीं है इस गाड़ी में। मीटर आपको कुछ इस तरह देखने को मिलेगा। अगर सन शेड्स की बात करें तो यहाँ पे आपको मिरर का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से आप खोल सकते हो और बंद भी कर सकते हो। ड्राइवर वाली साइड पे ये मिरर दिया गया है और पैसेंजर वाली साइड पे आपको मिरर नहीं मिलेगा। यहाँ पे कैबिन लाइट्स जो आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो, आप देख सकते हैं। अब चलते हैं इस गाड़ी की बैक सीट्स पे और आपको बैक सीट्स भी दिखाते हैं। अगर बैक डोर की बात करें तो same colour combination grey colour का और ब्लैक में आपको ये लेचेस मिलेंगे, साथ में लॉक और अनलॉक ऑप्शन मिलेगा, पावर विंडोज़ मिलेंगे और यहाँ पे स्टोरेज का भी ये थोड़ा बहुत स्पेस भी दिया गया है और यहाँ पे आपको ऑडियो सिस्टम भी मिलेगा।
बैक सीट्स आप बाहर से देख सकते हैं, ग्रे कलर और ब्लैक कलर का ये मैट दिया गया है सीट्स के ऊपर। अगर स्पेस की बात करें तो काफ़ी कंफर्टेबल गाड़ी है ये, आगे सीट से और पीछे सीट्स के दरमियान काफ़ी स्पेस दिया गया है। यहाँ पे आपको एसी का ऑप्शन नहीं मिलेगा बैक सीट्स के लिए, लेकिन स्टोरेज दिया गया है। कप होल्डर है साथ में, कोई कप वगैरह आप रख सकते हैं इसमें। ब्लैक interior के साथ है ये गाड़ी और ये गाड़ी आपको मिलेगी Khan motor showroom में। काफ़ी अच्छा लुक दे रहा है पीछे से ये गाड़ी, प्रीमियम तरीके से डिज़ाइन किया गया है। aqua गाड़ी है। एवरेज के लिहाज से अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छा एवरेज दे रहा है ये गाड़ी। Toyota Aqua 2011 model है, 1500 CC petrol engine के साथ है ये। अब चलते हैं इसके इंजन पे और आपको इस गाड़ी का इंजन भी दिखाते हैं। अगर इंजन सस्पेंशन की बात करें तो इंजन कंप्लीट अपनी हालत में है। ओवरऑल गाड़ी में कोई डेंट पेंट कलर अवेलेबल नहीं होगा, कंप्लीट अपनी हालत में है ये गाड़ी। 1500 CC petrol engine के साथ है ये गाड़ी और ये गाड़ी आपको मिलेगी Khan motor showroom में, जो कि है Swat में। और ये गाड़ी Non Custom Paid है, जो कि आप लिमिटेड एरिया में इसको चला सकते हो। अगर इस गाड़ी की डिमांड की बात करें तो शोरूम वालों की तरफ से डिमांड किया जा रहा है बारह लाख अस्सी हज़ार रुपये। ये गाड़ी मैं आपको दोबारा बताता चलूँ, Non Custom Paid है और आपको मिलेगी Khan motor showroom में। मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई गाड़ी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।